नमस्कार, मैं हूं सुमित, NDTV में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि हम जानते हैं कि सीरीज़ panchayat 3 आजकल दर्शकों की पहली पसंद बनी हुई है और सीरीज़ में एक अहम कैरेक्टर निभाने वाली सानविका जी हमारे साथ में हैं। चलिए हम आपको उनसे मिलवाते हैं। सानविका, हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you, thank you so much Sumit ji.
सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि आज भोपाल आप आई हुई हैं, तो बेसिकली आप जबलपुर से हैं, तो एक you know एक जब आपका असाइनमेंट कोई हिट होता है उसके बाद हम अपने जब घर या अपने क्षेत्र में हम जाते हैं तो वो अलग ही एक उत्सुकता रहती है, तो आप कितनी एक्साइटेड हैं?
अ, भोपाल तो एक मान के चलिए एक घर बन चुका है। हमारी कितनी सारी सीरीज़ है कि वेब सीरीज़ है जो, जो हमने शूट की हुई है, तो हमारा भोपाल वापस बार बार आना जाना लगा रहता है। तो it is like a home for us. और भोपाल जबलपुर लगभग लगभग सिमिलर ही है, तो मतलब मुझे बहुत घर वाली फीलिंग आती है। तो यहाँ पे भी वैसे ही लगता है क्योंकि हम जब शूट करते हैं तो काफ़ी काफ़ी दिन, पचास साठ दिन का एक दिन में, अ, एक बार में स्ट्रेच में शूट करते हैं। तो ये बहुत काम, सुंदर, और बॉम्बे से जब हम दूर यहाँ पे आते हैं शूट करते हैं तो एक जो शांति रहती है, जो बॉम्बे में रोज़ भागा दौड़ी वाली ज़िंदगी रहती है, भोपाल में थोड़ा सा एक शांति है और एक सुकून है, काफ़ी सारे पेड़ पौधे हैं, तो बहुत अच्छा लगता है।
वैसे तो आप सुकून से यहाँ समय बिता रही हैं, तो अब अब आपका क्या प्लान है, क्या करने वाले हैं अब आप?
अ, अभी तक तो मुझे कोई आइडिया नहीं है। आज हमारी स्क्रीनिंग है, अ, तो पंचायत की स्क्रीनिंग है, गुल्लक की स्क्रीनिंग है, हमारी टीम आई हुई है एंड ऑफिशियल्स आएंगे, अ, तो उन सब के साथ हमारी आज स्क्रीनिंग रहेगी।
हम्म हम्म। आपने सीरीज़ में रिंकी का किरदार निभाया है, प्रधान जी की जो बेटी हैं, तो एक तरीके से वो जो लड़की है बहुत ही एक ब्रेव और एक स्वैग वाली लड़की बताई हुई है, तो रियल लाइफ में सानविका कितनी अलग है?
अ, उसमें मतलब अभी तो वो बहुत सिंपल है, बहुत सीधी सादी है, लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे उसके लाइफ में इंसिडेंट्स हो रहे हैं तो उसका कैरेक्टर जो है वो और एक्सप्लोर हो रहा है। तो वो थोड़ी सी अ, अपने घर का माहौल देखकर, वो अपनी मम्मी को देखकर थोड़ी सी वो बोल्ड हो रही है, मतलब अ, वो फाइट कर रही है, धीरे धीरे स्टैंड ले रही है, उसको क्या करना है ज़िंदगी में वो सारी चीज़ें वो सोच रही है। और मैं मैं अपनी लाइफ में बहुत डिफरेंट हूँ रिंकी से।
हम्म
हमारी कुछ कुछ चीज़ें सिमिलर होंगी, जैसे कि वो समझदार है, मैं समझदार हूँ, ये मैंने पहले भी बोला है।
हम्म
तो <laughs> तो मैं बहुत एम्बिशियस हूँ।
हम्म
अ, मुझे पता है कि मतलब मुझे क्या करना है अपनी लाइफ में, कैसे जाना है।
हम्म
कभी कभी कन्फ्यूजन्स होते हैं, अ, लेकिन जो सानविका है वो बहुत रिस्क टेकिंग वाले इंसान है।
हम्म।
अ, वो एक्सप्लोर करना चाहती है, यहाँ ट्रैवल करना है, वहाँ ट्रैवल करना है, और नई नई चीज़ों नई नई चीज़ें देखना उसको पसंद है। तो रिंकी तो बहुत बहुत डिफरेंट है सानविका से।
अच्छा, अब रिंकी पंचायत चार में क्या करती हुई नजर आएगी?
हाँ, ये तो मैं भी नहीं जानती हूँ, ये मेरे लिए भी एक राज की बात कह लो ये रहेगी।
नहीं, कुछ मेकर्स की तरफ से हिंट तो आई होगी कि
कुछ नहीं, कुछ नहीं, अभी तक हमें कुछ बताया नहीं गया है कि क्या होने वाला है। अ, बस ये है कि ऑब्वियसली रिंकी का जो ट्रैक है वो और बढ़ेगा, अ, क्योंकि ये जब हम सीज़न वन में थे तो तब भी बोला गया था कि धीरे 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 रिंकी का ट्रैक खुलेगा और उनके माइंड में ये फ्रेम था कि मतलब फोर्थ सीज़न में अ, उसका लाइक प्रॉपर ट्रैक उसका ओपन करेंगे, लेकिन अभी क्या कैसे होने वाला है तो I have no clue.
Series में काफ़ी ज़्यादा कास्ट है, जैसे जीतू है, नीना गुप्ता है, रघुवीर जी हैं, चंदन रॉय है, मतलब इतने लोग हैं कि मैं जितनी तारीफ करूं उतना कम है। तो आपकी ऑन the set किससे सबसे अच्छी बॉन्डिंग रही है?
अ, मेरी बॉन्डिंग सबसे बहुत अच्छी रही है। आप किसी से भी पूछ लीजिए, मेरी सबसे अ, बहुत अच्छी बनती है और अ, मुझे सबसे बात करना पसंद है। और सेट पे जब हम रहते हैं तो सीन्स वाइज अगर मैं बोलूँ तो सीन्स वाइज जीतू के साथ मेरे सीन्स ज़्यादा है, तो मैंने <clears throat> sorry, जीतू के साथ मेरे सीन्स ज़्यादा है तो ऑब्वियसली मैंने काफ़ी एंजॉय किया जीतू के साथ शूट करके। लेकिन अपार्ट फ्रॉम that जितने भी लोग हैं, चाहे दुर्गेश दादा हो, विनोद हो, अ, फैज़ल सर, चंदन, कोई भी हो, आप किसी का भी नाम ले लीजिए, मम्मी पापा, मेरी बहुत अच्छी बनती है सबसे।
नहीं, किसी से कुछ मनमुटाव होता हुआ होगा। कभी-कभी होता है कि किसी बात को लेकर हम एक बात चुभ जाती है, हुआ तो होगा ज़रूर, एक एक शख्स तो होगा।
नहीं, मैं नहीं, मेरा मन मुटाव नहीं होता है। मन मुटाव मेरा, मैं, मुझे ऐसा लगता है कि मैं उस वो मैच्योर एज में पहुंच गई हूँ जहाँ पे मुझे चीज़ें समझ में आती है कि कितना रिएक्ट करना है, कितना नहीं रिएक्ट करना है।
हाँ।
तो ऐसा मैं दिल पे लेकर नहीं बैठती हूँ चीज़ों को।
आ, मेरा आपसे एक आखिरी सवाल कि आपके एक ड्रीम रोल क्या है जो आप मतलब एक हम सोचते हैं कि हम इस टाइप के किरदार निभाना चाहते हैं?
अ, बहुत कंफ्यूजन है इस चीज़ को लेकर।
कंफ्यूजन
मुझे ऐसा लगता है कि जिस भी किरदार में बहुत सारे लेयर्स हो, कॉम्प्लेक्स किरदार हो और अ, मतलब लीड हो तो मज़े मज़ा ही आ जाए। अ, तो मैं उस टाइप का किरदार निभाना चाहूँगी जो कि लाइक इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल वगैरह में जिसमें वो जा सके। अ, तो या
एक क्वेश्चन ऐड करूंगा, हीरा मंडी आपने देखी थी, I am sure देखी आपने हीरा मंडी का ट्रेलर तो देखा होगा आपने, तो उसमें से आपकी बेस्ट एक्ट्रेस आपने एक आपको लगा तो होगा कि मुझे काश इस तरीके के किरदार मिला, क्योंकि मनीषा, संजीदा शेख, अदिति राव, ऋचा चड्ढा, कोई एक आपको लगा तो होगा कि मैं इस टाइप का किरदार में निभाना चाहती हूँ।
हाँ, ट्रेलर देखा ऑफ कोर्स. See I have been a Sanjay Leela Bhansali fan always. मतलब uh, आप uh, हम दिल दे चुके सनम से अगर आप बोल लो तो मुझे उनके सेट्स और उनके कपड़े और वो जो पूरा जो ड्रामा होता है मुझे बहुत पसंद आता है। तो मुझे संजय सर के साथ काम करना है। uh, तुम वो जिस वे में एक एक्टर को पोर्ट्रे करते हैं, मतलब I feel Aishwarya Rai ma'am भी सबसे ज़्यादा सुंदर संजय लीला सर की मूवीज़ में लगी है, तो obviously I want to work with him उनके जैसे।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
Sanvika जी, हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, तमाम जानकारी के लिए, खासकर panchayat 3। और मैंने पूछा था कि गुल्लक में आपसे बात निकलवाने की कोशिश कर रहा था कि पंचायत सीजन 4 आ कब रहा है, बट आपने वही बात को ख़त्म कर दिया। <laughs> बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए।
Thank you, thank you so much.
ये थी हमारे साथ panchayat 3 की एक्ट्रेस Sanvika, जिन्होंने अपनी सीरीज़ panchayat 3 के बारे में हमसे खुलकर बात की। कैमरामैन राजू आथम के साथ सुमित, NDTV.